एवरीवन, इस वीडियो में हम Economics का Class 9 की बुक का चैप्टर वन जिसका नाम है The Story Of Village Palampur continue करने वाले हैं। सो लास्ट वीडियोस में हमने ओवरव्यू देख लिया था इस चैप्टर का, इंट्रोडक्शन देख लिया था, और जो मेन जो चाहिए होते हैं हमें, लैंड चाहिए होती है, लेबर चाहिए होती है, जो हमें रिक्वायरमेंट चाहिए होती हैं फार्मिंग के लिए, वो देख लिया था, मतलब प्रोडक्शन के लिए। उसके बाद हमने मल्टी क्रॉपिंग जान लिया था। तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि विल दी लैंड सस्टेन, क्या जो लैंड है वो टिकेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो land, land begin a natural resources, जो लैंड है वो एक नेचुरल रिसोर्स है, ठीक है। It is necessary to be careful in its use, तो हमें ये बहुत नेसेसरी है, हमें उन जो लैंड है उसके लिए सावधान रहना, ठीक है। तो साइंटिफिक जो रिपोर्ट्स होती हैं वो ये बताती हैं कि जो मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स हैं वो बहुत ज़्यादा क्या हो रहे हैं, ओवर यूज्ड हो रहे हैं, ठीक है, नेचुरल रिसोर्सेज पे। तो इन मैनी एरियाज, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादातर एरियाज़ में जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है वो क्या हो रहा है, वो एसोसिएट होता जा रहा है लॉस के साथ, सॉइल फर्टिलिटी के साथ, क्योंकि हम उनमें बहुत ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइजर्स का यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और हम लोग उनको कॉन्टीन्यूसली क्या करते जा रहे हैं, यूज़ करते जा रहे हैं ग्राउंड वाटर का, ट्यूब वेल्स में, ठीक है, इरिगेशन के लिए। तो उससे क्या हो जाएगा, जो हमारा डेवलपशन हो जाएगा वाटर टेबल का, वो भी क्या हो रहा है, लेड हो रहा है, और इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज पे भी हार्म कर रहा है। जैसे मान लीजिए हमारे जो इन्वायरमेंटल रिसोर्सेज होते हैं, जैसे सॉइल फर्टिलिटी हो गई और जो ग्राउंड वाटर हो गया, वो क्या हो रहे हैं, अ, मतलब क्या हो रहे हैं वो, अ, मतलब साल सालों साल क्या होते जा रहे हैं, वो बिल्ट होते जा रहे हैं। तो इससे क्या हो रहा है, जो वंस एक टाइम ऐसा आएगा जो डिस्ट्रॉयड हो जाएंगे सारे, क्या हो जाएंगे, बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा इनको रिस्टोर करना। तो हमें, अ, कुछ टे-, अ, कुछ हमें टेक केयर करना चाहिए, हमें, हमें बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए ऑफ the environment. हमें इन्वायरमेंट के लिए बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए और उसका ध्यान देना चाहिए कि जो फ्यूचर है उसमें एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट के लिए। तो अब यहाँ पे ये बात आती है कि आफ्टर, अब हमने इस पैराग्राफ को पढ़ लिया, तो हमने, अ, जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स होते हैं वो, वो अब आप सोच रहे होंगे कि जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स होते हैं वो हार्म कैसे करते हैं। तो जो, अ, जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स होते हैं वो मिनरल्स तो प्रोवाइड करते हैं वाटर में, और वो क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा अवेलेबल होते, हो जाते हैं प-, प्लांट्स के लिए। जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स होते हैं वो मिनरल प्रोवाइड कर, मिनरल्स को प्रोवाइड करते हैं जो कि वाटर में डिजॉल्व हो जाते हैं, और क्या करते हैं इमीडिएटली क्या हो जाते हैं, प्लांट्स को हम दे देते हैं। बट इससे क्या हो जाता है, this, these may not be retained in the soil for long, जिसकी वजह से ये ना सॉइल को बहुत देर तक अच्छा नहीं रख पाते। फिर वो क्या होते हैं, वो एस्केप कर जाते हैं से-, सॉइल से, और जो प-, क्या करते हैं, जो wa-, ground water है उसको वो पॉल्यूट कर देते हैं। जैसे रिवर्स हो जाती हैं या फिर जो लेक्स होती हैं उनको क्या कर देते हैं, वो पॉ-, पॉल्यूट कर देते हैं। तो जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स होते हैं वो भी इनको, जो केमिकल फर्टिलाइज़र्स होते हैं वो, अ, बैक्टीरिया को भी किल कर देते हैं और जो उसके अलावा जो अदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं सॉइल में उनको भी वो किल कर देते हैं। तो इसका मतलब ये है कि कुछ टाइम के बाद क्या होगा, जो उनका यूज़ होगा, जो सॉइल होगा, वो क्या हो जाएगी, लेस फर्टाइल हो जाएगी पहले से। तो इससे क्या होगा, जो हमारे सोर्सेज हो जाएंगे जो अर्थ में, वो क्या हो जाएंगे, जो the consumption of chemical fertilizers, जो कंजप्शन होगा, जो कंजप्शन होता है केमिकल फर्टिलाइजर्स का पंजाब में, वो बहुत ज़्यादा हाईएस्ट कंट्री कंट्री है, ठीक है। The consumption of chemical fertilizer in Punjab is the highest in country. सबसे ज़्यादा ना पंजाब में ही कंजप्शन होता है फर्टिलाइजर्स का। The continuous use of chemical fertilizers, जो हम जब हम कॉन्टीन्यूसली यूज़ करते जाते हैं केमिकल फर्टिलाइजर्स को, तो इससे क्या हो जाता है, जो हमारी लैंड हो जाती है, ठीक है, जो लैंड हो जाती है वो, और या फिर जो हमारी सॉइल हो जाती है वो क्या हो जाती है, उसके अंदर डिग्रेडेशन हो जाती है, ठीक है, जो कि हमारी सॉइल की हेल्थ के लिए अच्छी नहीं होती। जो पंजाब फार्मर्स होते हैं वो अब फोर्स करे जाते हैं कि वो और ज़्यादा और ज़्यादा फर्टिलाइज़र्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। The Punjab farmers are now forced to use more and more chemical fertilizer. जो पंजाब के फाइबर जो फार्मर्स होते हैं वो आ, मतलब यूज़ करते जा रहे हैं ज़्यादा से ज़्यादा केमिकल फर्टिलाइजर्स को, और और उसके अलावा भी बहुत सारे जो इनपुट्स होते हैं जो कि एक्टिवेट कर सकते हैं इन सेम प्रोडक्शन लेवल में। तो इससे क्या हो जाता है, इसका मतलब ये है कि जो कॉस्ट है कल्टीवेशन का वो क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा तेज़ी से क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है, जिससे जो आ, कुछ रिसोर्स आ जाते हैं। तो यहाँ पे बता रहे हैं कि जो दी ट्राइब ट्रिब्यून और चंडीगढ़, तो और ये कहाँ कहाँ पे होता है, ये ट्रिब्यून और चंडीगढ़ में भी होता है। अब यहाँ पे पढ़ते हैं how is land distributed between the farmers of Palampur. अब यहाँ पे बात आती है कि जो पालमपुर के फार्मर्स होते हैं वो लैंड को किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो हमने ये you must have released how important land is for farming. हम जानते हैं कि जो लैंड है वो फार्मिंग के लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। Unfortunately, not all the uh, people engaged in agri- agriculture have sufficient land for cultivation. और उनमें से क्या होता है, जो सारे पीपल होते हैं वो कल्टीवेशन के लिए उनको लैंड नहीं मिल पाती, ठीक है। In Palampur about one third of four fifty families are landless. और जो पालमपुर में जो 450 से भी ज़्यादा फैमिलीज़ हैं उनके पास लैंड नहीं है। जैसे एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास फैमिलीज़ हैं, उनमें से ज़्यादातर लोग दलित्स हैं और उनके पास कोई भी लैंड नहीं है कल्टीवेशन के लिए। और जो रिमेनिंग फैमिलीज़ हैं जिनके पास खुद की खुद की क्या है लैंड है, तो वो 240 फैमिलीज़ होती हैं, वो छोटे छोटे प्लॉट्स में जो लैंड की होती हैं वहाँ पे उनको दो से दो जिनका जो साइज़ होता है वो टू हेक्टेयर से भी कम होता है। तो जो कल्टीवेशन होता है इन प्लॉट्स में वो ज़्यादा क्या करता है, एडिक्वेट नहीं करता इनकम को, ठीक है, जो उनकी फैमिलीज़ के लिए, ठीक है। अब यहाँ पे बात आती है जो नाइनटीन सिक्सटीन्स में जो गोबाइन वो थे एक फार्मर, उन्होंने two point twenty five hectare से उन्होंने लार्जली अनइरिगेटेड लैंड ली, ठीक है। With the help of his three sons, उन्होंने अपनी थ्री सन्स की हेल्प से गोविंद ने क्या किया, उन्होंने लैंड को कल्टीवेट किया। Though they did not live very comfortably, फिर भी वो क्या कर रहे थे, वो सही से कंफर्टेबली नहीं रह पा रहे थे। The family manage to feed itself with little bit of extra income from one buffalo that the family possessed. तो उसमें उन्होंने क्या किया, वो सही से तीन लोग इस लैंड में काम करते थे, बट फिर भी उनके लिए जो उनकी फैमिली है वो कंफर्टेबली नहीं रह पा रही थी। जो फैमिली थी उनको अपने खाने के लिए क्या करना पड़ता, मैनेज करना पड़ता था कहीं ना कहीं से, ठीक है। और उन, उनके पास ज़्यादा इनकम भी नहीं थी, ठीक है। उनके पास एक बफेलो थी, वहीं से उनके जो पैसे थे वो आते रहते थे थोड़े थोड़े। तो जो फैमिली है वहाँ से वो पोजेस्ट करती थी। कुछ कुछ साल के बाद क्या होता है, जो गोविंद है उसकी डेथ हो जाती है, उनकी डेथ हो जाती है, तो ये लैंड अब डिवाइड हो जाती है उनके थ्री बच्चों में, ठीक है। तो हर उसको अब मिलता है, अब कितना प्लॉट मिलता है, zero point seventy five hectare मिलता है साइज़ में। अब इम्प्रूव्ड इरिगेशन के बाद भी जो मॉडर्न और जो मॉडर्न फार्मिंग मेथड्स होते हैं, तो गोविंद के बच्चे, गोविंद के जो सन थे वो अब इनको आ, मतलब अपने लिए रहने के लिए उतनी ज़्यादा लैंड नहीं ले पा रहे थे। They have to look for additional work during part of the year, और उस समय उन लोगों को कुछ और काम भी ढूंढना पड़ा। You can see that the large number of small plots scattered around the village in the picture. अब हम देखेंगे कि जो अभी हम इस पिक्चर में देखेंगे कि जो लार्ज नंबर है स्मॉल प्लॉट्स का वो कैसे बढ़ चुका है, ठीक है। विलेज के चारों तरफ किस तरह से वो स्केटर है इस पिक्चर में। These are cultivated by small farmers, और जिसको छोटे छोटे फार्मर्स ने क्या किया, कल्टीवेट किया है। On the other hand more than half and area half the area of village is covered by plots that are quite large in size. और जबकि जो आधे से भी ज़्यादा जो एरिया है वो क्या विलेज का, वो किससे कवर्ड है, वो प्लॉट से कवर्ड है जो कि बहुत बड़े हैं साइज़ में, ठीक है। इन पालमपुर, जो पालमपुर में वहाँ पे सिक्सटी फैमिलीज़ हैं मीडियम और लार्ज फार्मर्स की, जो कि मोर देन दो टू हेक्टेयर्स के लैंड में कल्टीवेट करते हैं। A few of the large hectare, a few of the farmers, उनमें से कुछ फार्मर्स के पास टेन हेक्टेयर से भी ज़्यादा लैंड है। अब यहाँ पे बोल रहे हैं कि who will provide the labour, अब ये लेबर को कौन प्रोवाइड करेगा, तो after land labour is the next necessary. अब हमने ऊपर पढ़ा था कि जो लेबर के बाद, लैंड के बाद अब हमें किसकी ज़रूरत पड़ती है, लेबर की। तो लेबर एक दूसरा नेसेसरी फैक्टर है प्रोडक्शन के लिए। तो जो फार्मिंग है वो उसको एक बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क की ज़रूरत पड़ती है फार्मिंग के लिए, ठीक है। तो उसके लिए हमें बहुत छोटे छोटे फार्मर्स को एक साथ मिल के जो फैमिलीज़ के होते हैं वो अपनी अपने अपने फील्ड को क्या करते हैं, कल्टीवेट करते हैं, और जिसकी वजह से उनको लेबर की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, फार्मिंग के लिए। अब मीडियम और लार्ज फार्मर्स जो होते हैं उनके पास इतनी ज़्यादा लेबर्स तो नहीं होती, तो उनको वो लेनी पड़ती हैं, ख़रीदनी पड़ती हैं, ठीक है, मतलब उनको मतलब रखना पड़ता है किसी को काम पे। तो इससे अब आप देखिए यहाँ पे कुछ बातें हो रही हैं।
इन दोनों के बीच में। It is difficult, जो दाला और राम काली है वो दोनों पुअरेस्ट फैमिली से बिलोंग बिलोंग करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो अ, दाला है वो कहते हैं it is difficult to find work these days, इन दिनों आ, काम ढूंढना बहुत कठिन है, सिर्फ जो लार्ज फार्मर्स हैं वो वो ही हमें बुलाते हैं और ये भी बहुत ज़्यादा लिमिटेड नंबर है डेज़ के। तो वो जो वो बोलती है राम काली बोलती है घनश्याम द लार्जेस्ट फार्मर, जो Ghanshyam the large farmer has just bought the harvesters, जो घनश्याम है जो बहुत बड़ा फार्मर है उसने सिर्फ हार्वेस्टर्स को ही क्या किया है, ख़रीदा है, है ना। So we are going to get even less work during the harvest season, जिसकी वजह से हमें बहुत कम वर्क मिल पा रहा है, ठीक है, इस इस year. Last year I worked for less than five months in the whole year. पिछले साल मैंने पाँच पाँच महीने तक काम किया पूरे साल में। We have tractors for ploughing, हमारे पास ट्रैक्टर्स हैं, हार्वेस्टर है हार्वेस्टिंग के लिए, uh, फिर भी थ्रेशर्स हैं थ्रेशिंग के लिए, और रिमूविंग वीड्स के लिए भी हमारे पास कुछ फार्मर्स हैं जो कि वेडिसाइड्स को स्प्रे करते हैं। अब वो बोलती है Ram Kali, this year I will have to look for work in the brick making unit in Raiganj. अब इस साल में क्या करूँगी मैं, वर्क ढूंढूँगी ब्रिक मेकिंग यूनिट का रा, रायगंज में। तो अब बोलता है I owe the local money lenders rupees two thousand, I had take one thousand last summer when no work was available in the fields. तो कह रहे हैं जब कोई भी काम अवेलेबल नहीं था तब मैंने लास्ट ईयर मुझे कितने पैसे मिले थे, टू थाउजेंड रुपीज़ मिले थे, जिसमें से मुझे आ, कितने मिले थे, जिसके जिसकी वजह से मुझे थाउजेंड रुपीज़ मिले लास्ट समर में, ठीक है। और जब कोई वर्क अवेलेबल नहीं था फील्ड्स में तो how will I ever repay, अब मैं दोबारा से कैसे दूंगा। तो I hardly earn enough for two square meals, अब इसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा वर्क करना पड़ेगा। तो बोलती है अब अब Ram Kali, my situation is not much better, मेरी जो सिचुएशन है वो बहुत अच्छी नहीं है। Due to past debt the money lenders refuse to give me any loan. Last year क्या हुआ, जो मनी लैंडर्स थे उन्होंने भी मुझे पैसे देने से मना कर दिया। तो अब यहाँ पे बात आती है जो crops grown on the land instead they are paid wages. जो लैंड होती हैं, ठीक है, जो लैंड होती हैं, क्रॉप्स जो ग्रो करती हैं लैंड पे, वो क्या होती हैं, वो वो क्या होती हैं, वो वेजेस को पे करती हैं फार्मर्स के द्वारा या फिर जो जो कि वर्क करते हैं। Wages can be in cash और इन काइंड ऑफ क्रॉप।
वेजेस को क्या पता वो उनको तनख्वाह पैसों में देते हो या फिर क्या पता उनकी जगह पे वो कोई भी फसल वसल दे देते हो। Sometimes labours get meals also, कभी कभी वो लोग लेबर्स को मील्स भी दे देते हैं। Wages vary widely from region to region, जो वेज, वेज, वेजेस होते हैं वो रीजन से रीजन में क्या करते हैं, वो वेरी करते हैं। From crop to crop, crop से क्रॉप, फ्रॉम एक, एक फार्म से दूसरे फार्म के यूनिट्स में, ठीक है। There is also wide variation in duration of employment, और एम्प्लॉयमेंट के टाइम पे भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा वेरिएशन होता है। और फार्मर, जो एक फार्मर होता है, और farmer labourer might be employed on a daily basis. जो एक फार्मर जो होता है या फिर जो एक फार्म लेबरर होता है उसको एम्प्लॉयड होना चाहिए एक डेली बेसिस पे, और या फिर और for one particular farm activity like harvesting, और उसको या फिर उसको एक, एक पर्टिकुलर एक्टिविटी देनी चाहिए जैसे ये हार्वेस्टिंग हो गई, या फिर उसको एक पूरे पूरे ईयर के लिए रखना चाहिए। तो दाला एक लैंडलेस फार्म लेबरर है जो कि एक डेली वेजेस में का वर्क करता है पालमपुर में, जिसका मतलब ये है कि जो उसको रेगुलरली देखना पड़ेगा वर्क के लिए। तो जो मिनिमम वेजेस होती हैं एक फार्म के लेबरर के लिए वो क्या होती है, गवर्नमेंट के द्वारा स-, जो, अ, क्या करके सेट करी, सेट करी गई है वो क्या है, rupees three hundred per day, ठीक है, हर दिन के थ्री हंड्रेड। बट जो दाला है उसको सिर्फ वन सिक्सटी रुपीज़ ही मिलते हैं। There is heavy competition for work among the farm labourer, यहाँ पे बहुत ज़्यादा हैवी कंपटीशन चल रहा है, अ, फार्म लेबरर्स में पालमपुर में। सो जो पीपल हैं वो वर्क करने के लिए भी एग्रीकल्चर आते हैं ले-, अ, कम कम तन-, तनख्वाह में भी। दाला ने इस, इसके बारे में कंप्लेन करी उसकी सिचुएशन के बारे में राम काली को, जो कि एक अनदर फार्म लेबरर थी। दोनों, दोनों, अ, जो दाला और राम, राम काली थे वो क्या गए, वो साथ, वो दोनों ही पुअरेस्ट कंट्री के थे उसमें, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो बात आती है कि जो कैपिटल होता है उसको फार्मिंग की ज़रूरत क्यों पड़ती है, तो इस टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching video, bye bye guys.